Dosto namaskar, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। कल हम लोगों ने दोस्तों NCERT history class six chapter seventh को पढ़ा था, जिसका topic था अशोक एक अनोखा सम्राट जिसने युद्ध का त्याग किया। आज दोस्तों हम सभी लोग इस क्लास को फटाफट रिवाइज करेंगे और नोट्स भी बनाएंगे। तो दोस्तों ये क्लास इंपॉर्टेंट है state PCS, UPSC examination, RO ARO, TGT PGT, Kendriya Vidyalaya, Navodaya Vidyalaya, D triple S B, SSC CGL, UP triple S C, even ऐसे सारे एग्जाम्स के लिए important है जिसमें यह topic आता है। दोस्तों topic है अशोक एक अनोखा सम्राट जिसने युद्ध का त्याग किया। क्लास स्टार्ट करने से पहले चार लाइनें आप लोगों के लिए। देखिए दोस्तों क्या है चार लाइनें। कहती है मुझे जिंदगी, कहती है मुझे जिंदगी कि मैं आदतें बदल लूं, बहुत चला मैं लोगों के पीछे, बहुत चला मैं लोगों के पीछे, अब थोड़ा खुद के साथ चल लूं। तो दोस्तों आइए अब स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को। देखिए मौर्य साम्राज्य, तो हम सभी को पता है कि जो मौर्य साम्राज्य है इसकी स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। चंद्रगुप्त मौर्य की सहायता चाणक्य ने की थी, जो बहुत बड़े अर्थशास्त्री रहे हैं। आज भी चाणक्य नीतियां फेमस हैं। और इनका एक बेटा था बिंदुसार, वो भी काफ़ी फेमस राजा रहे हैं। इसके बाद अशोक, अशोका the great या सम्राट अशोक के नाम से भी इनको जाना जाता है। तो देखिए दोस्तों मौर्य साम्राज्य में क्या दिया गया है। मौर्य साम्राज्य की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने 2300 साल पहले की थी। ये इसकी टाइमिंग रही। चाणक्य या कौटिल्य ने चंद्रगुप्त की सहायता की इस साम्राज्य में तथा वह चंद्रगुप्त के मंत्री भी थे। देखिए दोस्तों चंद्रगुप्त ने मदद, चंद्रगुप्त की मदद की चाणक्य जी ने और साथ में मंत्री भी रहे थे। चाणक्य ने अर्थशास्त्र की रचना की है। नगरों में व्यापारी, सरकारी अधिकारी और शिल्पकार रहा करते थे। गांव में किसान, पशुपालक थे। मध्य भारत के ज़्यादातर इलाके जंगलों में संग्रहण और शिकार करके जीविका चलाते थे। अर्थात जो किसान या पशुपालक वगैरह थे जो मध्य भारत में रहा करते थे, जो स्पेशली जंगलों का एरिया था दोस्तों, वहाँ पर जो लोग भी निवास करते थे वह फल फूल खाते थे जंगलों से प्राप्त करके, प्लस जो जानवर होते थे उनका भी वह शिकार किया करते थे।
तो दोस्तों इतनी बात क्लियर हुई। अब आगे बढ़ते मेगास्थनीज। मेगास्थनीज क्या था? ये एक राजदूत था। किसका राजदूत था? यूनानी राजा सेल्यूकस निकेटर का था। और इनकी प्रसिद्ध जो पुस्तक है इंडिका। कभी-कभी ऐसा क्वेश्चन आता है दोस्तों कि जो इंडिका पुस्तक है वह किसने लिखी है, तो आप कह सकते हैं मेगास्थनीज ने लिखी है। मेगास्थनीज एक यूनानी राजदूत था और वहां के उस समय राजा कौन थे? सेल्यूकस निकेटर। हम देखेंगे साम्राज्य की कुछ राजधानियां थीं। देखिए कौन-कौन सी थी। पहली दोस्तों थी पाटलिपुत्र, जिसे पटना कहते हैं, और उज्जैन। ठीक है, तो उज्जैन मध्य प्रदेश का एक फेमस शहर है, एक धार्मिक स्थल है वर्तमान में। ये क्षिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। अब देखिए तक्षशिला की बात करें, ये तक्षशिला लिखा है दोस्तों, यह वर्तमान में पाकिस्तान में स्थित है, उत्तर पश्चिमी भारत में उस समय हुआ करता था। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अब प्रशासन देखते हैं कि उस समय प्रशासन कैसे होता था। देखिए अगर सिर्फ राज्य की बात करें तो राज्य एक छोटे स्तर पे है। इसी जगह हम बात करें साम्राज्य की तो कई राज्य मिलकर साम्राज्य का निर्माण करते थे। साम्राज्य को चलाने के लिए अधिक से अधिक सैनिकों की जरूरत पड़ती थी, धन दौलत की जरूरत पड़ती थी, मैनेजमेंट की जरूरत पड़ती थी, और जो साम्राज्य का राजा होता था उसे सम्राट कहा जाता था। क्या कहा जाता था? उसे सम्राट कहा जाता था। देखिए दोस्तों प्रशासन में समझते हैं क्या है। साम्राज्य बड़ा होने के कारण अलग-अलग हिस्सों पर अलग-अलग ढंग से शासन किया जाता था। साम्राज्य दोस्तों इतना बड़ा था, मैंने आपको मैप पे दिखाया था। उत्तर भारत ले लो, चाहे उत्तर पश्चिमी भारत, चाहे उत्तर पूर्वी भारत, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, लगभग पूरे भारत में मौर्य साम्राज्य का शासन था। अशोक का एक सपना था अखंड भारत का निर्माण करना। किसका? अखंड भारत का निर्माण करना। तो दोस्तों इतने बड़े राज्य में काफी बड़ा राज था, तो अलग-अलग हिस्से पर अलग-अलग तरीके से शासन किया जाता था। आइए अब देखेंगे पाटलिपुत्र, जिसे पटना कहते हैं। वर्तमान में पटना बिहार राज्य की राजधानी है। इसके आसपास के इलाकों पर सम्राट का सीधा नियंत्रण था, क्योंकि जो राजा थे, सम्राट थे, वो उस समय पाटलिपुत्र में ही निवास करते थे, अर्थात वहीं पर वो रहते थे। जब वो वहाँ रहते थे तो आसपास का जितना भी एरिया था वह डायरेक्ट कंट्रोल किया करते थे।
देखिए दोस्तों, इसके आसपास के इलाकों पर सम्राट का सीधा नियंत्रण था। इसका अर्थ हुआ कि गांव व शहरों के किसान, पशुपालक, शिल्पकार, व्यापारियों से कर इकट्ठा करने के लिए राजा अधिकारियों की नियुक्ति करता था। अब कभी-कभी ऐसा क्वेश्चन आए कि जो उस समय के राजा या सम्राट हुआ करते थे वो कर किससे वसूलते थे, ऐसे कौन से लोग थे जो कर दिया करते थे? तो आप बता सकते हैं किसान, पशुपालक, शिल्पकार और व्यापारियों से ये कर इकट्ठा करके, और ये इकट्ठा किसके माध्यम से करवाते थे? डायरेक्ट राजा तो जाएगा नहीं। इस टैक्स को लेने के लिए उन्होंने कुछ ऑफिसर्स सिलेक्ट करे थे, अर्थात अधिकारियों की नियुक्ति कर रखी थी। अब अपने पास है तक्षशिला। क्या है दोस्तों? तक्षशिला है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे। तक्षशिला उज्जैन छोटे क्षेत्रों या प्रांतों पर इन स्थानों से नियंत्रण रखा जाता था। कुछ हद तक पाटलिपुत्र से इन पर नियंत्रण रखा जाता था। देखिए, जो छोटे क्षेत्र हुआ करते थे, प्रांत मीन्स राज्य हुआ करते थे, या कुछ ऐसे स्थान हुआ करते थे जो छोटे लेवल के थे, उन पर तक्षशिला और उज्जैन से शासन किया जाता और तक्षशिला उज्जैन पर शासन किया जाता था, या नियंत्रण रखा जाता था पाटलिपुत्र से, जहां पर राजा का महल हुआ करता था, जहां वो निवास किया करते थे, तथा इन स्थानों पर राजकुमारों को राज्यपाल बनाकर भेजा जाता था। जो राजकुमार हुआ करते थे उनको पाटलिपुत्र में जैसे जैसे तक्षशिला में किसको भेजा गया था? सुसीम को, जी की जो कि बिंदुसार का बड़ा बेटा था। उज्जैन में उज्जैन में दोस्तों थे अशोक, सम्राट अशोक एक राज्यपाल बनकर आए थे जो वहाँ की देखरेख करते थे और वहाँ की समस्याओं को सुलझाते थे और प्रजा जो थी उनकी बातें भी सुना करते थे। अन्य इलाकों में सिर्फ नदियों और मार्गों पर नियंत्रण रखा जाता था। तो आप लोग एक बात सोच रहे होंगे कि नदियों और मार्गों पर ही नियंत्रण क्यों रखा जाता था? दोस्तों इसलिए रखा जाता था क्योंकि आवागमन का जो मार्ग हुआ करता था, नदियां और रास्ते, यही सब हुआ करते थे, इसीलिए इन पर नियंत्रण रखा जाता था। और यहाँ से वह विभिन्न प्रकार के कर, भेंट जिसको गिफ्ट्स वगैरह कहते हैं, ये सब चीज़ें वसूला करते थे या लिया करते थे। अन्य इलाकों में सिर्फ नदियों और मार्गों पर नियंत्रण रखा जाता था तथा वहां से उन्हें संसाधन भेंट के रूप में मिलते थे। उदाहरण के लिए उत्तर पश्चिम से कंबल, देखिए उत्तर पश्चिम में सर्दी होती थी, इसलिए वहां से वह भेंट के रूप में या कर के रूप में या टैक्स के रूप में कंबल लिया करते थे। अब दक्षिण भारत की बात करें तो जो दक्षिण भारत है दोस्तों, जहां पर मौसम समान रहता है, सम रहता है, क्योंकि यह जो लाइन है कहां पर है दोस्तों? कर्क रेखा और विषुवत रेखा के मध्य में स्थित है। और तमिलनाडु से अर्थात दक्षिण भारत से जो विषुवत रेखा है वह 876 किलोमीटर की मात्र दूरी पर है।
तो यहाँ जब मौसम समान होता था तो यहाँ के लोग कम्बल या अन्य सर्दी वाले वस्त्रों का उपयोग नहीं करते थे। इसलिए दक्षिण भारत से क्या लेते थे उस समय के राजा? गोल्ड वगैरह लेते थे, सिल्वर लेते थे या बेशकीमती पत्थरों भी लिया करते थे, अर्थात सोना चांदी और कीमती पत्थर भी दक्षिण भारत से लिया करते थे। ये सब चीजें लेते थे। आइए अब आगे देखते हैं, अशोक सम्राट के बारे में समझते हैं, जो कि दोस्तों बहुत ही प्रसिद्ध सम्राट रहे हैं। अशोक मौर्य वंश के सबसे प्रसिद्ध शासक थे। इनके पिताजी के नाम बिंदुसार था और इनकी माँ का शुभांगी था। वह ऐसे शासक थे जिन्होंने अभिलेखों द्वारा जनता तक अपने संदेश पहुंचाने की कोशिश की। अशोक के ज़्यादातर अभिलेख जो थे वो प्राकृत भाषा में और ब्राह्मी लिपि में थे। कभी ऐसा भी क्वेश्चन आता है, जो सम्राट अशोक रहे हैं उनके जो अभिलेख हैं वह किस भाषा में रहे हैं? वह दोस्तों रहे हैं प्राकृत भाषा में, और जो उनकी लिपि है वह है दोस्तों ब्राह्मी लिपि। क्या है दोस्तों? ब्राह्मी लिपि है। और दोस्तों आपको बता दें अभिलेख क्या होते हैं, जब पत्थरों पर यह अपने उपदेशों को, अपनी जानकारियों को कुरेद कर लिखवाते थे, ठीक है, कुरेद कर लिखवाते थे, एक स्तंभ के रूप में प्रदर्शित करते थे और लोगों तक ये पहुंचाए जाते थे ताकि लोग इन उपदेशों को पढ़ सकें और समझ सकते हैं। जो व्यक्ति इन उपदेशों को पढ़ नहीं पाते थे, समझ नहीं पाते थे, उनको उपदेश सुनाने के लिए और पढ़कर सुनाने के लिए इन्होंने अधिकारियों की नियुक्ति कर रखी थी। अब जो दोस्तों बहुत अहम topic है वह है अशोक का कलिंग युद्ध। किसका दोस्तों? अशोक का कलिंग युद्ध। आइए देखते हैं क्या अशोक का कलिंग युद्ध। देखिए, कलिंग तटवर्ती उड़ीसा का प्राचीन नाम है, जो वर्तमान में उड़ीसा है उसका जो प्राचीन नाम है, भूतपूर्व नाम है, वह कलिंग हुआ करता था। अशोक ने कलिंग को जीतने के लिए एक युद्ध लड़ा। इन्होंने युद्ध लड़ा था, इसमें लगभग एक लाख से ज़्यादा लोगों की हत्या हुई थी। लगभग डेढ़ से दो लाख लोगों को इन्होंने बंदी बनाया था। इस नरसंहार से प्रभावित होकर, इस रक्त भरी युद्ध को देखकर इनका हृदय द्रवित हुआ और इन्होंने डिसीजन लिया कि जीवन में कभी भी युद्ध नहीं करेंगे और वह धम्म अपनाएंगे। धम्म का शाब्दिक अर्थ होता है दोस्तों धर्म। इन्होंने फिर बौद्ध धर्म अपनाया, गौतम बुद्ध के उपदेशों को अपने भीतर समाहित किया। इसके बाद इन्होंने एक चीज समझी और जानी कि युद्ध की बजाय धर्म से लोगों को परिवर्तित करना चाहिए।
कलिंग जो दोस्तों है तटवर्ती उड़ीसा का प्राचीन नाम है। अशोक ने कलिंग को जीतने के लिए एक युद्ध लड़ा, लेकिन युद्ध जनित हिंसा और खून खराबा देखकर उन्हें युद्ध से वितृष्णा हो गई, अर्थात घृणा हो गई। उन्होंने निर्णय किया कि वे भविष्य में कभी भी युद्ध नहीं लड़ेंगे। अर्थात उन्होंने यह डिसाइड किया कि चाहे कुछ भी हो जाए वह युद्ध नहीं लड़ेंगे। जब भी किसी व्यक्ति को परिवर्तित करेंगे तो धर्म के माध्यम से, उपदेशों के माध्यम से जीवन की सच्चाई बताकर। आइए अब आगे देखते हैं। अब आगे क्या है कंटेंट। अशोक का धर्म क्या था, अर्थात अशोक का धर्म क्या था, ये बात यहाँ पर है। देखिए, अशोक के धर्म में किसी देवता की पूजा अथवा किसी कर्मकांड की आवश्यकता नहीं थी। अगर कभी आपसे इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाए, अशोक ने जो धर्म अपनाया था उसमें वो किस देवी या देवता की पूजा करते थे, तो आप जवाब देते दे सकते हैं कि इस धर्म में किसी भी देवता की पूजा अथवा किसी भी प्रकार का कर्मकांड नहीं किया जाता था, अर्थात इनकी जरूरत नहीं थी। उन्हें लगता था कि जैसे पिता अपने बच्चों को अच्छे व्यवहार की शिक्षा देते हैं, वैसे ही उनका कर्तव्य था कि अपनी प्रजा को निर्देश दें। अर्थात जैसे एक आपने देखा होगा किसी के पिताजी हैं, वे अच्छी बातें ही बच्चों को बताते हैं। तो अशोक को भी ऐसा लगा कि युद्ध ना करके हम सिर्फ उपदेश दिया करेंगे अपनी प्रजा को और समझाने की कोशिश करेंगे। और इन्होंने किया क्या, अशोक ने अशोक बुद्ध के उपदेशों से प्रेरित थे। जो गौतम बुद्ध हैं उनके उपदेशों से प्रेरित थे। अशोक ने धम्म के विचारों को प्रसारित करने के लिए सीरिया, मिस्र, ग्रीस तथा श्रीलंका में दूत भेजे। अगर कभी आपसे पूछा जाए कि अशोक ने किन-किन देशों, देशों में अपने राजदूत भेजे थे उपदेश देने के लिए, तो सीरिया में, मिस्र में, ग्रीस में तथा श्रीलंका में भेजे थे। और श्रीलंका में इन्होंने अपने बेटी और बेटे को भेजा था। इतनी चीजें दोस्तों इस चैप्टर में हम लोगों ने पढ़ ली। कितनी चीजें पढ़ी? अशोक का धम्म क्या था इसके बारे में पढ़ा, अशोक का कलिंग युद्ध, अशोक सम्राट और तक्षशिला उज्जैन, पाटलिपुत्र प्रशासन, तीन साम्राज्य की राजधानियां पाटलिपुत्र, उज्जैन, तक्षशिला और मौर्य साम्राज्य। तो दोस्तों आइए फिर से एक बार इसको देख लेते क्या है। मौर्य साम्राज्य की जो स्थापना है वह चंद्रगुप्त मौर्य ने 2300 साल पहले की थी। इनकी हेल्प की थी चाणक्य ने, जो कि अर्थशास्त्री थे।
ठीक है दोस्तों, फिर एक पुस्तक लिखी गई इंडिका, जो कि मेगास्थनीज ने लिखी थी। मेगास्थनीज एक यूनानी राजदूत था और वहाँ के जो यूनानी राजा सेल्यूकस निकेटर थे, उनका ये स्पेशली राजदूत था। साम्राज्य की तीन राजधानियां थी, पाटलिपुत्र, उज्जैन, तक्षशिला। यहाँ पर दोस्तों तक्षशिला गलत है, सही कर लीजिएगा। प्रशासन तो साम्राज्य बड़ा होने के कारण अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग तरीके से शासन किया जाता था। पाटलिपुत्र तो वर्तमान में पटना है, जो कि बिहार की राजधानी है। इसके आसपास के क्षेत्र पर राजा का सीधा नियंत्रण था और टैक्स के लिए उन्होंने सरकारी कर्मचारी को नियुक्त कर रखा था। तक्षशिला उज्जैन, तक्षशिला में जो राज्यपाल थे वो सुसीम, जो कि बिंदुसार के बड़े बेटे थे, और उज्जैन में अशोक हुआ करते थे राज्यपाल। जो अन्य इलाके थे आवागमन के लिए नदियों और, और मार्गों पर ही ये लोग टैक्स वसूला करते थे। उत्तर पश्चिम से कंबल और दक्षिण से सोना चांदी और कीमती पत्थर। अशोक जो सम्राट हैं ये मौर्य वंश के सबसे प्रसिद्ध शासक रहे। इन्होंने अभिलेखों अर्थात पत्थरों पर अपने उपदेशों को उकेरा था और जनता तक पहुंचाया भी था। अशोक का कलिंग युद्ध, इसी युद्ध के बाद इन्होंने दोस्तों युद्ध नीति को त्याग दिया था और गौतम बुद्ध के उपदेशों को अपनाया था। अशोक का धम्म की बात करें तो इन्हों ये किसके उपदेशों से प्रेरित थे? ये प्रेरित थे गौतम बुद्ध के उपदेशों से, और इन्होंने उपदेशों को इधर उधर पहुंचाने के लिए अपने कर्मचारियों को, राजदूतों को भेजा था। स्पेशली देश देखना चाहें सीरिया, मिस्र, ग्रीस तथा श्रीलंका में। दोस्तों ये चैप्टर यहीं पर कंप्लीट होता है। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। इसी तरीके की क्लास आपको लगातार मिलेंगी, ये आपसे प्रॉमिस है। बट आप लोग भी सपोर्ट करें, please subscribe my channel, like, share. दोस्तों अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें। डियर स्टूडेंट, जय हिंद, जय भारत।